नमस्तेकार और आज हम कड़े हैं इंडियन पिकप ट्रक के सामने जिसका नाम है टाटा 407 1986 में लॉँच हुआ था और ये 2019 का 2nd जनरेशन वेरियंट आप देख रहे हैं डीजल और CNG में आता है रेंज शुरू होती है एक शोरूम 8,50,000 रुपीज से और टॉप मॉडल की कीमत है 12,50,000 रुपीज और ये EX-33 मॉडल आप देख रहे हैं जिसकी कीमत है 11,00,000 रुपीज टिपर और चैसी का भी ऑप्शन है 407 में इंडिया का पहला लाइट कमर्शियल वाइकल कहा जाता है 407 को और इसने इंडिया के लाइट कमर्शियल वाइकल सेक्टर को पूरी तरह से बदल दिया था पांच लाग से ज्यादा 407 बिक चुके हैं दुनिया में 407 या हिंदी में बोल सकते हैं 407 और ये फ्रंट बंपर और ये रिफ्लेक्टर्स और ये ग्रिल और ये टाटा की बेजिंग और ये हैलोजन हैड लैम्प ये साइड इंडिकेटर 407 एक्स की बेजिंग पुछ स्टिकर्स हैं और ये आउटसाइड मिरर एम्रॉन की बैटरी है ये स्पेर वील आगे और पीछे हाइड्रॉलिक डबल एक्टिंग टेलिस्कोपिक टाइप शॉक अब्जॉर्बर के साथ सेमिलेप्टिकल लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे आगे सस्पेंशन में अंटी रोल बार भी मिलेगा फाइव मिटर लेंथ है टू पॉइंट एट मिटर हाइट है टू पॉइंटी सिक्स हंड्रेट केजी कर्ब वेट है टू फॉइंट एम्म ग्राउंड क्लिरेंस है और थर्टीन पॉइंट वन मिटर टनिंग रेडियस है 007 का यह आईवरी कलर आप देख रहे हैं वाइट कलर का भी आप्शन है पीछे हाई लोडिंग बॉड़ी है और यह हैं 16 इंच के स्टील वील आगे और पीछे एयर ब्रेक्स मिलेंगे 1982 के आउस्ट्रियन ट्रक स्टायर 591-691 सीरीज के मैनुफेक्चरिंग टूल से बना है टाटा 407 और स्टायर 591 भी 1967 के जर्मन ट्रक हैनोमेग F सीरीज पे बना था इन दोनों ट्रक से रिलेशन है टाटा 407 का साउथ एशिया एफ्रीका लेटिन अमेरिका की कई कंट्रीज में एक्सपोर्ट होता है टाटा 407 ये टाटा का लोगो ये टेल लैंप 407 के एंजिन और ट्रांसमिशन पे तीन साल या तीन लाग किलोमेटर की वारंटी टाटा देता है 280 mm डाइमेटर की सिंगल प्लेट ड्राइ फ्रिक्शन टाइप क्लच है 23 परसेंट ग्रेडबिलिटी है 407 की हैवी ड्यूटी लैडर टाइप फ्रेम है बोल्टेड क्रॉस मेंबर्स के साथ और ये वाइपर्स हैंडल बार के साथ ये SSC मॉडल है जिसका फुल फॉर्म है सेफ और कमफर्टेबल क्योंकि इसमें आगे नोज है जो ड्राइवर को सेफटी और सिक्यॉरिटी देता है विदाउट नोज वाला मॉडल भी आता है उसको LPT कहते हैं और ये फ्यूल टैंक रैक एंड सेक्टर के साथ री सर्क्यूलेटिंग बॉल टाइप स्टेरिंग सिस्टम है 407 में इंडिया का सबसे फेमस लाइट कमर्शियल वाइकल है 407 आई ये पीछे का कमपार्टमेंट खोल कर देखते हैं और इस टाइप से उपन होगा पीछे का डोर तो यहां आप रख सकते हैं 3200 केजी तक का वेट इसको क्लोज कर देते हैं आईए ड्राइवर साइट डोर खोल कर देखते हैं तो यहां डोर पे नीचे बॉटल ओल्डर है और काफी स्पेस दी गई है विनाइल फिनिश है डोर पे मैनुवल विंडोस मिलेंगी और यह फुटस्टेप और यह पैडल्स और यह है फैबरिक पॉल्स्ट्री तीन है ड्रेस मिलेंगे काफी शांदा डिजाइन है पॉल्स्ट्री का सिंपल प्लेइन रूफ है और यह लाइट के कंट्रोल्स है AC वेंट हैंडल बार है चड़ने के लिए आईए ट्रक आउन कर लेते हैं शांदार डैश्बोर्ड और यहां थोड़ी स्पेस दी गई है और यह सीट अड़ेस्टर है और यहां पर पीछे काफी बड़ी लाइट दी गई है और यह है जी थ्री एट्टी सिंक्रो मेश फाइव स्पीड मैनुल ट्रांसमिशन और नीचे थोड़ी स्पेस है यह फैन के कंट्रोल्स है दो वेंट्स मिलेंगे यह डैशबोर्ट के फिनिश और यह लॉकेबल ग्लोब बॉक्स है काफी स्पेस है यहां पर और यह पैसन दे साइट सनवाइजर और यह ड्राइवर साइट सनवाइजर और यह है टू स्पोक स्टेरिंग वील और यह लाइट के कंट्रोल्स है और यह वाइपर के कंट्रोल्स है यह को फंक्शन दिया गया है यहां पर और यह सिकता इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यह वार्निंग लाइट्स हैं यह फ्यूल लेवल यह स्पीडोमेटर और यह कूलेंट टेंपरेचर और यह वार्निंग लाइट्स ABS भी मिलेगा यह पीछे भी विंडो दी गई है आईए फ्रन्ट का बोनेट खोलते हैं टाटा 407 मिड एंजन है इसलिए वो एंजन देखा नहीं जा सकता है तो 3000cc इन लाइन 4 सिलेंडर टाटा 4SP CR टर्बो इंटर कूल्ड टीजल एंजन मिलेगा एलेक्ट्रोनिक डेलफी CRDI फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम के साथ 83 होट्स पावर है 250 Nm टॉर्क है 110 किलोमेटर पर आर की टॉफ स्पीड है और 10 का एवरेज मिलेगा 60 लिटर के फ्यूल टैंक से एंजन ट्रक के बीच में है नीचे जो दिखाया नहीं जा सकता है काफी मुश्किल उसको दिखाना 3000 CC एंजन है 407 में और यहां नीचे है एंजन आईए एंजन साउंड सुनते है तो यह थी 350 CC एंजन की साउंड और यह है पुराने डिजाइन में Tata 407 यह पिकप EX वर्जन है इंटीरियर लगबख सेम मिलेगा नाए मॉडल जैसा ही स्टेरिंग में थोड़ा डिफरेंस है एपॉल्स्ट्री में भी डिफरेंस है इस 407 का ग्रॉस वाइकल लेट है 4450 केजी और यह है टिपर बॉडी में Tata 407 काफी बॉडी स्टाइल्स आते हैं Tata 407 के तो कैसे लगा आपको Tata 407 ट्रक हमें कमेंट्स में बताईए थैंक यू अपको प्रॉस आते हैं प्रॉस आते हैं खर जब बद्ट में तो कैसे लाइकल इस प्रॉस आते हैं झाल झाल